Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको बेल्ट के साथ midi frock बनाना बताऊंगी, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये मैंने दो मीटर सिल्क क्रेप का फैब्रिक लिया है। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली वाली साइड है। और टॉप पार्ट की लेंथ मैंने पंद्रह इंच रखी है और शोल्डर के लिए मैं साढ़े सात इंच पर निशान लगाऊंगी। इसमें हम बोटनेक गला बना रहे हैं। और आर्म होल की लेंथ भी मैं साढ़े सात इंच ही रखूँगी। तो साढ़े सात इंच पर निशान लगाते हुए हम एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। और यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो चेस्ट आपकी जो भी हो उसे डिवाइड बाय फोर करके उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने ग्यारह इंच का फैब्रिक लिया हुआ है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। और बैक आर्म होल के लिए मैं डेढ़ इंच पर निशान लगाऊंगी और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाऊंगी और दोनों निशानों पर हम राउंड शेप ड्रॉ कर देंगे। अभी नीचे से हमें कमर की चौड़ाई का फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें भी हम दो इंच ऐड कर देंगे सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने दस इंच पर निशान लगाया है और साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी गले की चौड़ाई के लिए हम साढ़े चार इंच पर निशान लगाएंगे। आप चाहे तो चार इंच पर भी निशान लगा सकते हैं। और आगे की गले की लंबाई भी मैं चार इंच ही रखूँगी और पीछे की गले की लंबाई हमें ढाई इंच लेनी है। और दोनों निशानों पर हम बैक नेक शेप ड्रॉ कर देंगे फ्रंट और बैक के लिए। आप चाहे तो फ्रंट में वी शेप भी ड्रॉ कर सकते हैं। अभी शोल्डर स्लोप के लिए हम हाफ इंच पर निशान लगाएंगे और इसमें हमें तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्म होल की कटिंग कर देंगे। तो ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अभी हम इसमें से एक पार्ट को निकाल लेंगे और इसे वापस से डबल फोल्ड करते हुए फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देंगे। तो ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर दी है और इस तरह से मेरे दो पीस है फ्रंट और बैक के लिए। अभी हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो भी बंद वाली साइड है और नीचे की दोनों साइड खुली हुई है। अभी बॉटम पार्ट की लंबाई के लिए हमें 23 इंच यानी कि 23 इंच पर निशान लगाना है और एक इंच हम इसमें सिलाई मार्जिन के लिए छोड़ेंगे। तो टोटल लंबाई हमारी 37 इंच होगी। अभी ऊपर से हमें इसके ऊपर टॉप का पार्ट रख देना है और इसमें निशान लगा देना है। जितनी भी हमारी कमर की चौड़ाई है उतना हम इसमें निशान लगा देंगे ऊपर की तरफ से।
अभी जहाँ पर हमने लंबाई के लिए निशान लगाया है वहाँ से हम चौड़ाई के लिए निशान लगाएंगे। तो नीचे से इसकी चौड़ाई मैं बीस इंच रखने वाली हूँ और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। आप चाहे तो इसकी चौड़ाई कम भी रख सकते हैं। अभी जो हमने ऊपर की तरफ निशान लगाया है उस निशान को हम नीचे तक ड्रॉ कर लेंगे। तिरछे में हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है नीचे तक। अभी नीचे से हम चार इंच पर एक निशान लगाएंगे और इसमें हमें हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ कर देना है नीचे की तरफ से। तो नीचे से इसके जो कोने ढलते हैं वो बिल्कुल नहीं ढलेंगे। अभी इसे हम कट कर लेंगे। आप चाहे तो इसकी अम्ब्रेला की तरह कटिंग भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें ए लाइन बना रही हूँ। तो इस तरह से मैंने दोनों पार्ट्स की कटिंग कर ली है, फ्रंट और बैक के लिए। अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली वाली साइड है। और स्लीव की लेंथ मैंने साढ़े चार इंच रखी है। इसमें मैं सिंपल छोटी साढ़े तीन इंच की स्लीव बनाने वाली हूँ और ऊपर से स्लीव की चौड़ाई मैंने साढ़े आठ इंच रखी है। और कैप स्लीव की लेंथ के लिए मैं दो इंच पर निशान लगाऊंगी क्योंकि हम इसमें छोटी स्लीव बनाने वाले हैं। और लाइन ड्रॉ कर लेंगे और बंद वाली साइड से भी हम दो इंच पर निशान लगाते हुए एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। और खुली वाली साइड से हम दो इंच पर निशान लगाएंगे सिलाई मार्जिन के लिए। और इसमें हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। जिस तरह से हम नॉर्मल स्लीव बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। और नीचे से स्लीव की चौड़ाई मैं साढ़े पाँच इंच रखूँगी और उसमें मैं दो इंच ऐड करूँगी सिलाई मार्जिन के लिए। और साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी इसे हमें कट कर देना है। तो इस तरह से मैंने स्लीव की कटिंग कर दी है और ये मेरी दो स्लीव है। अभी सबसे पहले हम इसका नेक बनाएंगे। तो ये मैंने नेक के लिए तिरछी पट्टी ली हुई है। हमें इसके नेक पर सीधी साइड से ही तिरछी पट्टी को अटैच करना है और इसमें हम सिलाई लगाएंगे। उसके बाद जो तिरछी पट्टी है उसे हमें डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड मोड़ देना है। और इसी तरह से हम फ्रंट नेक के ऊपर भी तिरछी पट्टी अटैच कर लेंगे सीधी साइड से ही और पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड मोड़ देंगे। तो ये देखिए मैंने फ्रंट नेक पर तिरछी पट्टी अटैच कर दी है और बैक नेक पर भी कर दी है। अभी एक पार्ट के ऊपर दूसरा पार्ट हमें उल्टा रखना है और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेने हैं। तो ये देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अभी हम इसके ऊपर स्लीव अटैच करेंगे। तो स्लीव को हमें उल्टा रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। आप चाहे तो इसमें पफ स्लीव भी बना सकते हैं, मैंने इसमें सिंपल स्लीव ही बनाई है। उसके बाद जो स्लीव की नीचे की बॉर्डर है उसे हमें डबल फोल्ड करना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। और इसी तरह से दूसरी साइड भी हम सेंटर से स्लीव को रखेंगे और इसमें हमें सिलाई लगा देनी है। और स्लीव की जो बॉर्डर है उसे भी हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है।
तो ये देखिए मैंने इसमें दोनों स्लीव अटैच कर ली है और स्लीव की जो बॉर्डर है उसे भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें बॉटम का पार्ट अटैच करेंगे। तो बॉटम पार्ट को हमें उल्टा रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। दोनों साइड से हमें बॉटम पार्ट को उल्टा रखते हुए इसमें सिलाई लगानी है। तो ये देखिए मैंने इसमें बॉटम का पार्ट अटैच कर लिया है। अभी इसे हम उल्टा कर लेंगे। दोनों पार्ट्स को मैंने अटैच कर लिया है। अभी इसे हमें उल्टा कर देना है और ऊपर से हम दो इंच का गैप देते हुए नीचे तक इसकी फिटिंग कर लेंगे। नीचे से हम एक इंच का गैप रखेंगे। उसके बाद जो इसकी नीचे की बॉर्डर है उसे भी हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से और नीचे की बॉर्डर को भी मैंने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें साइड लूप्स अटैच करेंगे दोनों साइड से। तो ये मैंने दो पट्टी बनाई हुई है, इसकी लंबाई मैंने तीन इंच रखी है। अभी जो हमारी साइड की सिलाई है वहाँ पर हमें इस लूप्स को रखना है और इसके ऊपर पहले हम ऊपर से सिलाई लगाएंगे, उसके बाद लूप्स को नीचे की तरफ से फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा लेंगे। और इसी तरह से दूसरी साइड जो हमारी साइड की सिलाई है उसके ऊपर भी हम लूप्स को अटैच कर लेंगे। तो पहले ऊपर से सिलाई लगानी है, उसके बाद हम लूप को फोल्ड करते हुए नीचे की तरफ सिलाई लगाएंगे। इसमें से हमें बेल्ट को पास करना है, इसलिए हमें लूप्स अटैच करने हैं। उसके बाद हम बेल्ट बनाएंगे। तो ये मैंने चार इंच चौड़ी पट्टी ली हुई है और इसकी लंबाई कम से कम हमें चालीस इंच तक लेनी है। और इस पट्टी को पहले हम डबल फोल्ड कर लेंगे, उसके बाद हम एक साइड से इसमें तिरछी सिलाई लगाएंगे, उसके बाद हम पूरी पट्टी में सीधी सिलाई लगा लेंगे। और सीधी सिलाई लगाने के बाद हम पट्टी को सीधी साइड पर पलट देंगे और इसके ऊपर हम प्रेस लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने पट्टी को सीधी साइड पर पलट दिया है और इसके ऊपर मैंने प्रेस भी लगा दी है। अभी जो हमने साइड में लूप्स अटैच किए हैं उसमें से हम इस बेल्ट को पास कर लेंगे। दोनों साइड के लूप्स में से हम बेल्ट को पास कर लेंगे और इस बेल्ट को हम सेंटर में टाई अप कर लेंगे। इसे हमें बो बनाते हुए सेंटर में टाई अप कर लेना है। तो अगर आपका फ्रॉक लूज़ भी होगा तो इस बेल्ट की मदद से आप इसे फिट भी कर सकते हैं। और डेकोरेशन के लिए मैंने ये रेड कलर के बटन्स लिए हुए हैं, इसे मैं नीडल और थ्रेड की मदद से सेंटर में अटैच कर दूंगी। और इसी के साथ ही हमारा midi frock बनकर रेडी हो चुका है और ये है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको बनाने में कोई भी परेशानी हो तो भी मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा।
तो मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.